इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं भारत की नदियों को। ये टॉपिक लगभग सभी एग्जामों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हम भारत की नदियों को चार पार्ट में डिवाइड करके पढ़ेंगे। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले हम कवर करेंगे गंगा नदी तंत्र, यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत के नक्शे में। इसके बाद हम देखेंगे सिंधु नदी तंत्र को, ये सिंधु नदी तंत्र है। इसके बाद ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों। और इसके बाद देखेंगे हम प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ। ये दोस्तों दक्षिण भारत जो है, इसमें जितनी भी नदियां आएंगी हम उसे कहते हैं प्रायद्वीपीय भारत की नदियां, मतलब ये प्रायद्वीपीय भारत है इधर का। तो इस तरीके से हम भारत की नदियों को कवर करेंगे। तो हम शुरुआत करते हैं गंगा नदी तंत्र से।
तो ये देखिए पूरा गंगा नदी तंत्र है, इसके बारे में हम इसमें पढ़ेंगे। तो गंगा नदी कहाँ से निकलती है, देखिए यहाँ पर ये भागीरथी रिवर है और ये अलकनंदा है। तो ये देवप्रयाग में आकर गंगा नदी का निर्माण करती हैं। तो भागीरथी कहाँ से निकलती है, यहाँ पर देखिए भागीरथी रिवर गोमुख के पास से गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है। यहाँ पर गंगोत्री ग्लेशियर है, तो यहाँ से भागीरथी रिवर निकलती है। और ये है अलकनंदा, तो अलकनंदा सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है और ये यहाँ पर देवप्रयाग में आकर गंगा रिवर का निर्माण करती हैं। और दोस्तों गंगा नदी हरिद्वार में आकर मैदानी भाग में प्रवेश करती है। तो क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि गंगा नदी कहाँ पर मैदानी भाग में आती है, तो कहाँ पर आती है ये? हरिद्वार में। तो ये सब इसकी सहायक नदियाँ हैं। तो सहायक नदियों को जानने से पहले इसके बारे में कुछ और प्रमुख बातें जान लेते हैं हम। देखिए गंगा रिवर पांच राज्यों से होकर गुजरती है। सबसे पहले है उत्तराखंड, यहाँ पर उत्तराखंड है ये। उत्तराखंड के बाद ये उत्तर प्रदेश में एंटर करती है। उत्तर प्रदेश के बाद ये बिहार में, फिर झारखंड में, झारखंड में थोड़ा सा भाग आता है यहाँ पर इसका। और उसके बाद ये पश्चिम बंगाल में एंटर करती है। पश्चिम बंगाल के बाद ये बांग्लादेश से निकलती हुई बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। गंगा नदी की सबसे अधिक लंबाई उत्तर प्रदेश में है। स्टेट मैप में आप देख सकते हैं। तो सबसे अधिक लंबाई कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है इसकी। दोस्तों ये पश्चिम बंगाल में आकर दो भागों में डिवाइड हो जाती है। एक भाग इसका नीचे चला जाता है, इसे हम बित्रिकाएँ कहते हैं। दो बित्रिकाओं में डिवाइड हो जाती है। तो पश्चिम बंगाल में जो इसकी बित्रिका होती है उसे कहते हैं हुगली, ठीक है। तो हुगली नदी के नाम से जानी जाती है पश्चिम बंगाल में, याद कर लीजिए इसे भी। और कलकत्ता भी इसी नदी के किनारे पर है, कलकत्ता इसके बाएं तट पर है यहाँ पर। और दोस्तों यहाँ पर ये दामोदर रिवर भी इससे आकर मिलती है। और दोस्तों दूसरी जो बित्रिका है इसकी वो बांग्लादेश में जाती है। तो बांग्लादेश में ये पद्मा के नाम से जानी जाती है। तो क्वेश्चन आ जाता है कि गंगा नदी बांग्लादेश में किस नाम से जानी जाती है, तो वो पद्मा के नाम से जानी जाती है। और बांग्लादेश में इससे ब्रह्मपुत्र रिवर मिलती है। ब्रह्मपुत्र रिवर बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है। और इसके बाद एक रिवर और यहाँ पर इससे मिलती है मेघना, तो यहाँ पर मिलती है इससे मेघना। तो जहाँ पर इससे मेघना रिवर मिलती है उसके बाद ये मेघना के नाम से जानी जाती है। तो गंगा नदी लास्ट में जाकर मेघना के नाम से जानी जाती है। और फिर ये बंगाल की खाड़ी में गिरती हुई पूरे विश्व का सबसे बड़ा सुंदरबन डेल्टा बनाती है। तो पूरे विश्व का सबसे बड़ा सुंदरबन डेल्टा कहाँ पर है? बांग्लादेश में।
तो चलिए अब इसकी सहायक नदियों के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए कुछ सहायक नदियाँ इसकी दक्षिण की ओर से मिलती हैं और कुछ उत्तर की ओर से, ठीक है। अब नदी किस ओर चल रही है? ये गंगा नदी इस साइड में बह रही है, मतलब शुरू में ये उत्तर से दक्षिण की ओर बह रही है। तो जिस साइड में बह रही है तो हम कहेंगे उत्तर की साइड से जो नदियाँ इससे मिलेंगी सहायक नदियाँ, तो वो बाएं ओर से मिलेंगी, और जो दक्षिण की ओर से मिलेंगी वो दाएं ओर से, ठीक है। तो सबसे पहले हम दाएं ओर से मतलब दक्षिण की ओर से मिलने वाली सहायक नदियों के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए दक्षिण की ओर से सबसे बड़ी जो सहायक नदी गंगा नदी से मिलती है वो यमुना रिवर है। ये देखिए यहाँ पर ये यमुना रिवर है। तो ये गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। तो ये एकमात्र ऐसी नदी है जो हिमालय से निकलती है और गंगा में दक्षिण की ओर से मिलती है। इसके अलावा जितनी भी नदी हैं जो हिमालय से निकलती हैं वो सब गंगा नदी से उत्तर की साइड से मिलती हैं। देख रहे होंगे आप, ये सब उत्तर की साइड से मिल रही हैं। केवल एक यमुना रिवर है जो कि हिमालय से निकल रही है और दक्षिण की ओर से मिल रही है, इधर की साइड से मिल रही है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे याद कर लीजिए ठीक से। और ये हिमालय के यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है, यहाँ पर है यमुनोत्री ग्लेशियर, तो यहाँ से ये निकलती है और उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आकर ये गंगा नदी से मिल जाती है यहाँ पर, ठीक है। प्रयागराज का नाम पहले इलाहाबाद था, आपको पता होगा। तो यहाँ पर आकर ये गंगा नदी से मिल जाती है। और इससे पहले यहाँ पर इसकी सहायक नदी है दक्षिण की ओर से मिलने वाली, ये काली नदी के नाम से जानी जाती है। तो ये है काली नदी, देख रहे होंगे आप ये ग्रीन कलर में, तो ये काली नदी है। इसके बाद यमुना नदी की भी सहायक नदियाँ हैं। तो यमुना नदी की सहायक नदी देखिए सबसे पहले है ये चंबल। ये जो रिवर आप देख रहे हैं जो यहाँ पर मिल रही है ये चंबल रिवर है। चंबल रिवर में एक यहाँ पर ये बनास रिवर मिलती है। तो ये माउंट आबू से निकलती है, यहाँ पर माउंट आबू से निकल कर ये बनास रिवर चंबल नदी में मिल जाती है और चंबल नदी यमुना रिवर में मिल जाती है यहाँ पर। और ये माउंट आबू दोस्तों राजस्थान में है। इसके बाद यमुना रिवर में मिलती है सिंध। तो ये जो रिवर मिल रही है यहाँ पर ये सिंध के नाम से जानी जाती है, ये सिंध है। इसके बाद यहाँ पर ये बेतवा है, यमुना रिवर में मिलती है। इसके बाद यहाँ पर ये केन है। तो ये चारों नदी यमुना रिवर में मिलती हैं। तो चंबल, सिंध, बेतवा और केन, ये चारों रिवर यमुना रिवर में मिलती हैं। इसके बाद ये टोंस है, यहाँ पर टोंस रिवर है, ये मिलती है गंगा रिवर में, ठीक है। इससे पहले जो भी इसकी सहायक नदी हैं ये यमुना रिवर की हैं ये चारों। इसके बाद यहाँ से है ये टोंस, इसके बाद ये सोन, ये जो रिवर है ये सोन है, ये भी इस डायरेक्ट गंगा रिवर में मिलती है। तो इनका क्रम भी आप याद कर लीजिए, ठीक है। जैसे कि यमुना रिवर से पहले दक्षिण की ओर से कौन सी नदी मिलती है यहाँ पर, ये काली नदी, ठीक है। तो ये काली नदी है, दक्षिण की ओर से मिल रही है ये भी। तो अब जानते हैं हम उत्तर की ओर से मिलने वाली, मतलब बाईं ओर से मिलने वाली नदी।
तो सबसे पहले यहाँ पर ही मिलती है रामगंगा। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि उत्तर की ओर से सबसे पहले गंगा रिवर में कौन सी सहायक नदी मिलती है, तो कौन सी? रामगंगा। तो ये रामगंगा है। इसके बाद दोस्तों ये गोमती है। तो ये एकमात्र गंगा की सहायक नदी है जो कि मैदानी क्षेत्र से निकलती है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद कर लीजिए। तो ये गंगा रिवर की एकमात्र ऐसी नदी है जिसका उद्गम मैदानी भाग से होता है। और गोमती रिवर के बाद ये नदी मिलती है गंगा रिवर में घाघरा नदी, ठीक है। ये जो रिवर है यहाँ तक, ये घाघरा रिवर है। तो ये सोन के सामने ही मिलती है, लगभग ये आसपास ही एक ही जगह पर मिलती है घाघरा रिवर, ठीक है, घाघरा रिवर और ये सोन रिवर। इसके बाद दोस्तों गंडक रिवर है, ये ये भी उत्तर की ओर से मिलती है। इसके बाद कोसी है ये। तो कोसी नदी के बारे में आप जानते ही होंगे। तो इसके मार्ग बदलने के कारण इसमें बाढ़ आती रहती है, इसलिए इसे हम बिहार का शोक भी कहते हैं। तो यहाँ पर बिहार है, तो यहाँ पर बाढ़ आती रहती है इस नदी में, इसलिए हम इसे बिहार का शोक भी कहते हैं। और दोस्तों ये लास्ट उत्तर की ओर से मिलने वाली नदी है अंतिम, ये है महानंदा। तो क्वेश्चन आ जाता है उत्तर की ओर से गंगा रिवर में सबसे लास्ट में या अंतिम में कौन सी रिवर मिलती है, तो कौन सी मिलती है? महानंदा। ये महानंदा है। इसके बाद तो मैंने आपको यहाँ पर बता ही दिया, ये पश्चिम बंगाल में यहाँ पर दो बितरिकाओं में विभाजित हो जाती है। एक बितरिका जो पश्चिम बंगाल में बहती है उसे हुगली कहते हैं, और कलकत्ता इसी नदी के किनारे पर है, कलकत्ता इसके बाईं ओर है इधर की साइड में, और इससे आगे यहाँ पर इससे दामोदर रिवर भी मिलती है। दोस्तों दामोदर रिवर में भी काफ़ी बाढ़ आती रहती है, इसलिए हम इसे पश्चिम बंगाल का अभिशाप भी कहते हैं, इसे भी याद रखिए आप। तो इसके बाद एक बितरिका इसकी बांग्लादेश में चली जाती है। बांग्लादेश में इससे ब्रह्मपुत्र रिवर मिलती है। ब्रह्मपुत्र रिवर को बांग्लादेश में हम कहते हैं जमुना रिवर। तो यहाँ पर ये जो भाग है इसका, ये जमुना के नाम से जाना जाता है ब्रह्मपुत्र रिवर का। और इसके बाद यहाँ पर इससे मिलती है मेघना रिवर। तो मेघना रिवर जहाँ पर इससे मिलती है, इसके बाद गंगा नदी मेघना के नाम से जानी जाती है। तो ये सब बातें आपको याद होनी चाहिए। इसके बाद आपको पता ही होगा ये पूरे विश्व का सबसे बड़ा सुंदरबन डेल्टा बनाती है, बंगाली खाड़ी में गिरती हुई।
सिंधु नदी तंत्र।
तो जैसे कि दोस्तों आप देख ही रहे हैं, ये चीन है, ये हमारा भारत है और ये पाकिस्तान है। दोस्तों चीन में तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से तीन नदियां निकलती हैं। ये दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी है, ये सिंधु नदी है और ये सतलुज नदी है। तो इस वीडियो में हम सिंधु रिवर के बारे में बात करेंगे। दोस्तों सतलुज रिवर भी तिब्बत से निकलकर भारत से होते हुए पाकिस्तान में चेनाब नदी से मिलकर इंडस रिवर में मिल जाती है। तो इनकी सहायक नदियों के बारे में हम बाद में बात करते हैं, पहले सिंधु रिवर के बारे में जानते हैं। दोस्तों ये मानसरोवर झील है और इसी के ऊपर यहाँ पर दोस्तों सिंगी खम्बाव ग्लेशियर है, जहाँ से सिंधु रिवर का उद्गम होता है। और यहाँ से निकलकर दोस्तों ये भारत के लद्दाख में एंटर करती है। और लद्दाख में दोस्तों एक शहर है लेह, यहाँ पर लेह है जो कि इसके दाएं तट पर है। इसके बाद दोस्तों लद्दाख में ही सियोक नदी इससे आकर मिलती है, सिंधु रिवर की सहायक नदी है। और दोस्तों कराकोरम क्षेत्र में सियोक नदी को मृत्यु की नदी भी कहते हैं, रिवर ऑफ डेथ। इसके बाद दोस्तों सिंधु नदी पर यहाँ पर सिंधु गोर्ज है, ये पीओके में पड़ता है। इसके बाद दोस्तों ये भारत से निकलकर पाकिस्तान में बहती हुई अरब सागर में गिर जाती है। चलिए दोस्तों अब इसकी सहायक नदियों के बारे में बात करते हैं। दोस्तों इसकी प्रमुख सहायक नदी है चेनाब। बाकी जो नदियां हैं दोस्तों इसी की सहायक नदियां हैं, मतलब चेनाब नदी में मिलती हैं, उसके बाद ये इंडस रिवर में मिलती है। तो पहले दोस्तों हम चेनाब नदी के बारे में जानते हैं। दोस्तों हिमाचल प्रदेश में बड़ाला चाला दर्रे के पास से इस नदी का उद्गम होता है। यहाँ पर दोस्तों दो छोटी नदियाँ चंद्रा और भागा, ये मैंने बना दी है दोस्तों। ये दोनों छोटी नदियाँ चंद्रा और भागा नदी चेनाब नदी का निर्माण करती हैं और हिमाचल प्रदेश में चेनाब नदी को चंद्रभागा नदी के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों ये जम्मू कश्मीर से निकलकर पाकिस्तान में एंटर करती है। पाकिस्तान में मीठन कोट में आकर ये सिंधु रिवर से मिल जाती है। इसके बाद देखते हैं दोस्तों हम झेलम नदी को। इसका उद्गम दोस्तों बेरीनाग झरने से होता है। दोस्तों अनंतनाग और श्रीनगर इसी नदी के किनारे पर हैं। पहले अनंतनाग है यहाँ पर, इसके बाद यहाँ पर श्रीनगर बसा हुआ है और इसके बाद दोस्तों बूलर झील है। बूलर झील का निर्माण इसी नदी से हुआ है। बूलर झील एक गोखुर झील है। तो ये मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि किस तरीके से इसका निर्माण होता है। दोस्तों बूलर झील पूरे भारत की सबसे मीठे पानी की झील है, ये भी याद रखिए। इसके बाद ये पाकिस्तान और जम्मू कश्मीर के बॉर्डर से होती हुई पाकिस्तान में जाकर चेनाब नदी से मिल जाती है। इसके बाद दोस्तों हम रावी नदी के बारे में देखते हैं। दोस्तों रावी नदी का उद्गम हिमाचल प्रदेश में रोहतांग दर्रे के पास से होता है। इसके बाद दोस्तों ये भारत से निकलकर पाकिस्तान में जाकर चेनाब नदी से मिल जाती है। इसके बाद दोस्तों दो नदियां और बसती हैं, ब्यास और सतलुज। पहले हम सतलुज नदी को देखते हैं। ये दोस्तों सतलुज रिवर है और जो मैं ग्रीन कलर से दिखा रहा हूँ दोस्तों ये ब्यास रिवर है। दोस्तों सतलुज रिवर का उद्गम तिब्बत में राकसताल झील से होता है। ये राकसताल झील है। इसके बाद दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश में शिपकिला दर्रा से एंटर करती है, जिसके कारण गोविंद सागर झील का निर्माण हुआ है। दोस्तों हिमाचल प्रदेश में भाखड़ा नांगल बांध है, इसी बांध के कारण यहाँ पर गोविंद सागर झील का निर्माण हुआ है। तो याद रखिए दोस्तों भाखड़ा नांगल बांध पर ही गोविंद सागर झील है। इसके बाद दोस्तों पंजाब में हरिके नामक स्थान के पास में ही ब्यास नदी इसमें आकर मिल जाती है। और दोस्तों हरिके नामक स्थान पर हरिके बांध बनाया गया था। दोस्तों हरिके बांध से ही इंदिरा गांधी नहर निकाली गई थी, जो कि राजस्थान में सिंचाई के उद्देश्य से निकाली गई थी। दोस्तों ये नहर पूरे भारत की सबसे लंबी नहर है, याद रखिए ये भी। इसके बाद दोस्तों ये भारत से निकलकर पाकिस्तान में चेनाब रिवर से मिल जाती है और फिर इसके बाद चेनाब रिवर पाकिस्तान के मीठन कोट में आकर सिंधु रिवर से मिल जाती है। इसके बाद देखते हैं दोस्तों हम दोआब को। दोआब किसे कहते हैं? दोस्तों दो नदियों के बीच के क्षेत्र को दोआब कहते हैं। तो इन सहायक नदियों के बीच में जो दोआब बनते हैं वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पहले। चाज, रचना बारी और बिष्ट। तो दोस्तों ये दोआब हैं, ये इन सहायक नदियों के बीच में बनते हैं। चलिए इनके नाम देखते हैं किस तरीके से बनाए गए हैं। दोस्तों इन दोआब के नाम इन सहायक नदियों के शुरू के अक्षर के नाम से ही पड़े हैं, जैसे कि हम देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों हम झेलम और चेनाब के बीच में जो दोआब है, मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये जो दोआब है दोस्तों, इस दोआब का नाम है चाज। तो देखिए इस चा से दोस्तों चेनाब है और जा से झेलम है। तो झेलम का जो शुरू का अक्षर है झा, तो झा से ये जा लिया गया है और चेनाब के शुरू का अक्षर है चा, तो यहाँ से ये चा ले लिया गया है, तो इसका नाम पड़ा है चाज। तो इस तरीके से झेलम और चेनाब के बीच का जो क्षेत्र है, जो दोआब है, उसका नाम है चाज दोआब। इसके बाद दोस्तों चेनाब और रावी नदी के बीच का जो दोआब है उसका नाम है रचना। तो यहाँ पर देखिए रावी का शुरू का रा लिया गया है और इसके बाद चेनाब का यहाँ पर ये चा ना लिया गया है, ठीक है, तो इसका नाम पड़ा है रचना। इसके बाद दोस्तों ये बारी दोआब है, इस बा से है दोस्तों ब्यास, ये ब्यास रिवर है, ग्रीन कलर में मैंने दिखाई थी, और रा से दोस्तों रावी नदी है। तो ब्यास और रावी के बीच का जो क्षेत्र है वो बारी दोआब के नाम से जाना जाता है। इसके बाद बिष्ट दोआब है, तो बिष्ट में दोस्तों ये शुरू का बा जो है ये ब्यास से लिया गया है। तो ब्यास और सतलुज के बीच का जो क्षेत्र है ये ये दोस्तों बिष्ट दोआब के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर जो स्ट है लास्ट वाला अक्षर जो है ये सतलुज से लिया गया है। तो बहुत आसानी से इस तरीके से आप याद कर सकते हैं, इन्हीं के नाम से इन दोआब के नाम पड़े हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है इन्हें याद करने में। अगर आपके सहायक नदियों के नाम याद हैं तो ये भी आप बहुत आसानी से याद कर सकते हैं। और दोस्तों ये दोआब मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं किन किन नदियों के बीच में है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये नेपाल है और ये गंगा रिवर है, यहाँ से रेड कलर में मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ये गंगा रिवर है। और देखिए ये उत्तराखंड है, यहाँ पर ये नेपाल। इससे ऊपर चीन में तिब्बत में ये है मानसरोवर झील। तो इसी के पास से तीन नदियों का उद्गम होता है, एक ब्रह्मपुत्र और फिर यहाँ पर ये ऊपर सिंधु और इससे नीचे यहाँ पर ये सतलुज नदी। तो तीन नदियाँ इसके पास से निकलती हैं। और यहाँ पर है ये चेमा युंगडुंग ग्लेशियर, ठीक है, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। तो चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से होता है ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम और चीन में हम इसे सांगपो के नाम से जानते हैं। सांगपो ऐसे लिखा जाता है इंग्लिश में, तो सांगपो के नाम से जानी जाती है चीन में। और यहाँ पर देखिए ये हिमालय है, हिमालय के समांतर ये लगभग 1100 किलोमीटर तक चलती है। और हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी नामचा बरवा, यहाँ पर ये नामचा बरवा चोटी है, इससे ये यू टर्न लेती है। देखिए यहाँ पर यू टर्न लेती है और इसके बाद ये अरुणाचल प्रदेश में यांगयाप दर्रे से एंटर करती है। यहाँ पर ये यांगयाप दर्रा है, यहाँ पर ये इस दर्रे से एंटर करती है। तो आपको याद होना चाहिए, क्वेश्चन आ सकता है कि ब्रह्मपुत्र नदी भारत में किस दर्रे से एंटर करती है, तो कौन से दर्रे से एंटर करती है, यांगयाप। ठीक है, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, यांगयाप दर्रा। ठीक है, ये यांगयाप दर्रा है और ये जो चोटी है ये है नामचा बरवा।
ये भी आपको याद होना चाहिए कि हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है ये नामचा बरवा, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में हम इसे सियांग और दिहांग के नाम से जानते हैं, ठीक है। सियांग और दिहांग दोनों के नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन आ सकता है अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो आपको याद होना चाहिए सियांग और दिहांग के नाम से जाना जाता है। और इसके बाद अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर से थोड़ा सा आगे असम में इससे लोहित नदी आकर मिलती है और लोहित नदी पर है यहाँ पर ढोला सदिया पुल। ढोला सदिया पुल पूरे भारत का सबसे लंबा पुल है। इसकी लंबाई लगभग 9.15 किलोमीटर है, ठीक है। आपको याद होना चाहिए ढोला सदिया पुल की लंबाई 9.15 किलोमीटर है, जो कि पूरे भारत का सबसे लंबा पुल है और एशिया में ये दूसरे स्थान पर आता है, ठीक है। और ढोला सदिया पुल का नाम बदलकर इस समय भूपेन हजारिका कर दिया गया है, ठीक है। मैं यहाँ लिख रहा हूँ, देखिए भूपेन हजारिका सेतु। ढोला सदिया पुल का नाम भूपेन हजारिका सेतु कर दिया गया है, तो आपको याद रखना है भूपेन हजारिका या ढोला सदिया पुल एक ही बात है, ठीक है। क्वेश्चन किसी के भी नाम से पूछा जा सकता है। इसके बाद दोस्तों ये पूरा असम है यहाँ पर, और असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर माजुली नदी द्वीप है, जो कि पूरे विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है दोस्तों। यहाँ पर है ये माजुली नदी द्वीप, और इसी पर दोस्तों यहाँ पर इससे सुबनसिरी नदी आकर मिलती है। ये इसकी सहायक नदी है, तिब्बत में यहाँ से इसका उद्गम होता है। और ये भारत का पहला आइलैंड जिला है, आइलैंड डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। ये कहाँ पर है? असम में, माजुली जिला, ठीक है। ये आपको याद होना चाहिए। और इससे यहाँ पर धनसिरी भी आकर मिलती है, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद होना चाहिए। पूरे विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर है। देखिए दोस्तों इस नदी को हम ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जानते हैं और ब्रह्मपुत्र नदी इसका नाम असम में ही है, ठीक है। असम में इसे हम ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जानते हैं। इससे पहले अरुणाचल प्रदेश में इसे सियांग और दिहांग के नाम से जान रहे थे। इसके बाद दोस्तों असम में यहाँ पर देखिए इससे मानस नदी आकर मिलती है। यहाँ पर ये मानस रिवर है। मानस रिवर का उद्गम भी यहाँ पर सुबनसिरी के पास से ही होता है। तो ये दोनों नदियाँ तिब्बत में निकलती हैं, तिब्बत में इनका उद्गम होता है और असम में आकर ये ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जाती हैं। और इसके बाद ये असम में धुबरी नाम के ज़िले से निकलकर बांग्लादेश में एंटर करती है। यहाँ पर ये धुबरी ज़िला है, इससे निकलकर ये बांग्लादेश में एंटर करती है। और बांग्लादेश में यहाँ पर देखिए इससे तिस्ता नदी आकर मिलती है। ये तिस्ता नदी है, तिस्ता नदी का उद्गम सिक्किम में होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है कि ऐसी कौन सी नदी है जिसका उद्गम सिक्किम में होता है और वो बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र से मिलती है, ठीक है। और आपको इसमें ऑप्शन दे सकते हैं, तिस्ता है या मानस है या धनसिरी, सुबनसिरी, इस टाइप के ऑप्शन दे सकते हैं। तो आपको याद होना चाहिए तिस्ता नदी है वो। और बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी को जमुना के नाम से जाना जाता है, जमुना।
ठीक है। और यहाँ पर देखिए इससे दोस्तों, यहाँ पर इससे गंगा नदी आकर मिल रही है। गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जाना जाता है। दोस्तों मैंने गंगा नदी की वीडियो जब बनाई थी, मैंने आपको बताया था पश्चिम बंगाल में गंगा नदी की एक बितरिका निकलती है जिसके किनारे पर कलकत्ता भी है। तो बताइए कमेंट करके उसका नाम क्या है, ये जो बितरिका है इसका नाम क्या है बताइए। देखते हैं कौन कौन स्टूडेंट कमेंट करके इसका सही आंसर बता पाता है। इसके बाद देखिए गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी जब मिल जाती हैं, इसके बाद यहाँ पर इससे एक और नदी आकर मिलती है, मेघना। ये मेघना नदी है, ये देखिए पूरी मेघना रिवर है। और ये है बराक। बराक नदी जब यहाँ से आगे चलती है इससे आगे, तो ये मेघना के नाम से जानी जाती है। तो यहाँ पर देखिए जब ये गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी मिल जाती हैं तो इससे हम कहते हैं मेघना नदी, ठीक है। तो ये मेघना के नाम से जानी जाती है। तो देखिए यहाँ पर इस टाइप से क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि गंगा नदी जब बंगाल की खाड़ी में गिरती है तो किस नाम से जानी जाती है, ये मेघना के नाम से। और देखिए दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी और गंगा नदी बांग्लादेश में मिलकर इसके बाद जब बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं तो पूरे विश्व का सबसे बड़ा सुंदरबन डेल्टा बनाती हैं। देखिए ये पूरे विश्व का सबसे बड़ा सुंदरबन डेल्टा है और नीचे यहाँ पर ये बंगाल की खाड़ी है। ब्रह्मपुत्र नदी की टोटल लंबाई लगभग 2900 किलोमीटर है और ये तीन देशों से होकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। चीन में इसका उद्गम होता है, इसके बाद ये भारत से निकलती हुई बांग्लादेश में जाती है, उसके बाद ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ आपको इंपॉर्टेंट बातें बताई थी जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं।
प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ।
यहाँ पर देखिए दोस्तों ये हमारा प्यारा भारत है, तो इसमें हम प्रायद्वीपीय भारत की बात करेंगे, दक्षिणी भारत की बात करेंगे। प्रायद्वीपीय भारत या दक्षिणी भारत एक ही बात है। तो दोस्तों ये हमारा दक्षिणी भारत है, तो इतने पार्ट में जितनी भी नदियाँ आ रही हैं हम उसके बारे में बात करेंगे जो प्रमुख नदियाँ हैं। तो इतने पार्ट को हम जूम कर लेते हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पर अरब सागर है, मैं लिख देता हूँ ये अरब सागर है और ये दोस्तों बंगाल की खाड़ी है। तो प्रायद्वीपीय भारत की कुछ नदियाँ अरब सागर में गिरती हैं और कुछ नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। तो सबसे पहले हम अरब सागर में गिरने वाली नदियों के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गुजरात में ये चार नदियाँ अरब सागर में गिरती हैं। इन्हें याद करने की एक ट्रिक है दोस्तों, एक शब्द है, आप इसे याद कर लीजिए, समानता। बहुत ही आसान है, समानता। यहाँ पर सा से है साबरमती और माँ से माही, ना से नर्मदा और ता से ताप्ती या तापी, ठीक है। तो यहाँ पर साबरमती नदी दोस्तों ये है, ये नदी देख रहे हैं आप, साबरमती है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर साबरमती नदी। इसका उद्गम दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे होंगे राजस्थान में अरावली पर्वत से होता है और गुजरात में दोस्तों अहमदाबाद शहर इसी नदी के किनारे पर बसा हुआ है। इसके बाद दोस्तों ये माही नदी है, यहाँ पर दोस्तों मालवा का पठार है, तो मध्य प्रदेश में मालवा के पठार से इसका उद्गम होता है। और दोस्तों ये विश्व की एकमात्र ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। आप जानते होंगे यहाँ से कर्क रेखा गुजरती है, तो ये कर्क रेखा को दो बार काट रही है, आप देख सकते हैं। तो दो क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए यहाँ पर हैं। तो दोस्तों आपको बताना है विषुवतीय रेखा और मकर रेखा को कौन कौन सी नदियाँ दो बार काटती हैं। और हिंट के लिए दोस्तों यही नदियाँ दोस्तों अफ्रीका में हैं, तो बताइए इनका आंसर दे दीजिए आप कमेंट में। चलिए अगली नदी पर चलते हैं। ये दोस्तों नर्मदा नदी है, मैं लिख देता हूँ ये नर्मदा है। दोस्तों यहाँ पर विंध्याचल रेंज है और ये सतपुड़ा रेंज है। तो विंध्याचल और सतपुड़ा रेंज के बीच में भ्रंश घाटी में ये बहती है। इसका उद्गम दोस्तों मैकाल पर्वत की अमरकंटक चोटी से होता है। और यहाँ पर दोस्तों गुजरात में सरदार सरोवर बांध है और ये पूरे भारत का सबसे बड़ा बांध है, याद रखिए ये गुजरात में यहाँ पर है। तो जो भी इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बता रहा हूँ साथ साथ नोट करते रहिए। दोस्तों यहाँ पर आप इन चारों नदियों में देख रहे होंगे, ये नर्मदा नदी इन चारों नदियों में सबसे बड़ी नदी है। तो अरब सागर में गिरने वाली नदियों में दोस्तों यहाँ पर नर्मदा नदी की एक सहायक नदी है तवा, तो इसे भी याद रखिए। इसके बाद हम देखते हैं ताप्ती नदी, ये ता से ताप्ती नदी है, इसे तापी भी कहते हैं। दोस्तों मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से यहाँ पर इसका उद्गम होता है। और दोस्तों गुजरात में सूरत शहर इसी नदी के किनारे पर है। तो ये चार नदियाँ अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ थीं। अब देखते हैं दोस्तों हम बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों को। तो सबसे पहले दोस्तों हम ऊपर से शुरू करते हैं। पहले मैं आपको इनके नाम बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों ये स्वर्ण रेखा है, मैं लिख देता हूँ स्वर्ण रेखा। और ये दोस्तों महानदी है, ये दोस्तों गोदावरी है, और ये कृष्णा नदी है दोस्तों, और ये है कावेरी। तो ये बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली कुछ प्रमुख नदियां हैं। तो चलिए एक एक करके इनके बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर देख रहे होंगे सबसे पहले ये स्वर्ण रेखा दोस्तों ये झारखंड में रांची के पास से निकलती है। यहाँ पर रांची है झारखंड की राजधानी, तो इसके पास से निकलकर ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। इसके बाद दोस्तों ये महानदी, इसका उद्गम दोस्तों छत्तीसगढ़ में यहाँ पर सिहावा की पहाड़ी है, तो यहाँ से इसका उद्गम होता है सिहावा की पहाड़ी से, ठीक है। और दोस्तों भारत का सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध इसी नदी पर है। यहाँ पर इसकी लंबाई दोस्तों 4801 मीटर है, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर 4801 मीटर इसकी लंबाई है। और इसकी एक सहायक नदी है ये नीचे, इसका नाम है दोस्तों तेल नदी। इसके बाद हम देखते हैं गोदावरी को। ये दोस्तों गोदावरी है। तो दोस्तों ये नदी महाराष्ट्र के नासिक से निकलती है, यहाँ पर नासिक है, तो इसका उद्गम महाराष्ट्र के नासिक से होता है। और दोस्तों आप देख रहे होंगे यहाँ पर प्रायद्वीपीय भारत में इसकी लंबाई सबसे अधिक है, देखने से ही पता चल रहा है। तो इसकी लंबाई है दोस्तों, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। तो ये पूरे प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी है, इसलिए इसे हम दक्षिण गंगा भी कहते हैं और इसे बृहद गंगा के नाम से भी जाना जाता है। तो क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, प्रायद्वीपीय भारत में कौन सी नदी बृहद गंगा के नाम से जानी जाती है? तो कौन सी नदी? गोदावरी नदी। दोस्तों इसकी दो प्रमुख सहायक नदियां हैं, एक बेनगंगा है, ये बेनगंगा है, और ये है दोस्तों इंद्रावती। बेनगंगा है और ये इंद्रावती है। दोस्तों पूरे भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात चित्रकूट जलप्रपात इसी नदी पर है। और दोस्तों ये जलप्रपात घोड़े की नाल के आकार का है और दोस्तों इसे भारत का नियाग्रा भी कहते हैं। अब देखते हैं दोस्तों कृष्णा नदी को। तो यहाँ पर महाराष्ट्र में महाबलेश्वर चोटी से इसका उद्गम होता है। ये कृष्णा नदी है और ये दोस्तों इसकी दो सहायक नदियाँ हैं, ये भीमा है और ये है दोस्तों तुंगभद्रा। यहाँ पर दोस्तों एक और इसकी सहायक नदी है मूसी नदी, और हैदराबाद दोस्तों इसी नदी के किनारे पर है। तो क्वेश्चन आ जाता है, कई बार क्वेश्चन आया भी है ये कि हैदराबाद किस नदी के किनारे पर है, तो कौन सी नदी के किनारे पर है? मूसी नदी। और मूसी नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी है और इसके बाद दोस्तों ये बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। अब देखते हैं दोस्तों कावेरी नदी को। तो दोस्तों कावेरी नदी का उद्गम कर्नाटक में यहाँ पर ब्रह्मगिरी की पहाड़ी से होता है। और दोस्तों ये नदी तीन बार दो भागों में डिवाइड होकर दोबारा मिलकर तीन द्वीपों का निर्माण करती है। तो ये कुछ इस तरीके से बहती है। मान लीजिए ये कोई नदी बह रही है और ये दो भागों में डिवाइड हो गई और ये फिर दोबारा मिल जाती है। तो इस तरीके से ये तीन बार होती है। तो ये ऐसे ऐसे तीन द्वीपों का निर्माण करती है। तो दोस्तों इन तीनों द्वीपों का नाम है श्रीरंगपट्टनम और शिव समुद्रम और श्रीरंगम। तो ये तीन द्वीप हैं। दोस्तों कावेरी नदी को दक्षिण की गंगा भी कहते हैं। और इससे पहले दोस्तों मैंने बताया था गोदावरी नदी, इसे कहते हैं दक्षिण गंगा। तो यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, दक्षिण गंगा और दक्षिण की गंगा ये दोनों अलग अलग हैं। दक्षिण की गंगा कहते हैं कावेरी को और दक्षिण गंगा कहते हैं गोदावरी को। दोस्तों आयतन की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात इसी नदी पर है जिसका नाम शिव समुद्रम है। ये दोस्तों कर्नाटक में है। तो क्वेश्चन आ सकता है शिव समुद्रम जलप्रपात कौन सी नदी पर है? कावेरी नदी पर। तो दोस्तों दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गोदावरी नदी। इसके बाद दोस्तों कृष्णा है, मैं के लिख देता हूँ यहाँ पर, कृष्णा नदी है। उसके बाद नर्मदा नदी है। इनकी लंबाई भी मैं लिख देता हूँ यहाँ पर। गोदावरी नदी की लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर और कृष्णा नदी की लंबाई है दोस्तों चौदह सौ किलोमीटर और नर्मदा नदी की लंबाई है तेरह सौ बारह किलोमीटर। और ये नर्मदा नदी अरब सागर में गिरने वाली दक्षिण भारत की नदियों में सबसे बड़ी नदी है। तो इनका क्रम भी आप याद रखिए। दोस्तों ये प्रायद्वीपीय भारत की प्रमुख नदियाँ थीं। ये दोस्तों नदियों को मैंने एक टेबल में दिखाया, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।